सारा समझ गया आप अभी को सेट्स लाए थे रिपेर करें कितने बना लिए एक ये भी सेट है आप कही था ना नेटवर का आप साथ मिलाए थें क्या प्रॉब्लम था थोड़ा सा बताओ इसमें ये नेटवर का प्रॉब्लम था पहले हम लोग ने ट्रेस किया फिर जाके क्या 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 काम कर दी थे पहले वो बताओ पहले उसका टूजी पिए चेंज किया था और फोडिपी ये ये डेविटिया चेंज करने पर अपने जब चेक करें तो ग्लॉक में क्या वेलु आरा था अब लॉक में कितना कितना ह। तो जा जाए कर बैलेंस फिर लाइव क्लास में सर आपको रिपर करें प्रॉब्लम निकला लास्ट में एक रिजिस्टर था जो कि जीरो ओंस का था तोड़ा इधर भी गुमा उबाइट थे लाइव बनाए कि नहीं बनें सेट लाइव बनाए ना यह एक रिजिस्टर की हाँ फिर एक चोटा रिजिस्टर भी बहुत इंपोर्टेंट है जब पर मार के देखते थे हूं हाँ आप जब प्रास करिए तो रेडियो आफ का प्रॉब्लम आ गया था ना इसमें तो तो इस्टेप बेस्टेप देखे पुरा डाइगराम बनागिए अपन सीखे तो कोई कर दूब्लम ना चाहें आपके सिटी से क्या बोलना चाहें जाएंगे आ सकते हैं सर बहुत अच्छी इंस्टीट है और बहुत कुछ सिखने को मेलेगा जितना एक्सपीरेंस हम आगे बहुत टेम लगता है उतना कहें कम टाइम में आपे जो जो ट्रीक है से बहुत स्यादा सब्सक्राइब इसके अंदर जो नेटवर्क इस्वे जो इसके अंदर जयां ऊबंगा वह यह यहाँ राये प्रोव्यडर यहां एट ल का और यहां देखेंगी जो इन्ध 10 के अंदर जाएंगे फ्रिफर नेटवर्क टाइब यह सारा चीज जो है इसके अंदर और यहां देखिएंगे अपन मोबाल नेटवर्क इसके अंदर जैसा सब्सक्राइब तो यह बता देगा कुटनाट सब्सक्राइब प्रविडेल लिश्ट कुटनाट सर्च फर मोबाल नेटवर्क तो यहां जो इश्वाता है यह नक नर्मली आपको जिसके अंदर जो इसके अंदर यहां बता देता हूं मैं जो जैसा आपन कॉल करते हैं तो इसके अंदर शो करता आपने को कॉल करेंगे नार्मली वन मैंनेट लगा रहा हूं मैं काल तो तर्न आफ एरो प्लेइन मोड तर्न आफ एरो प्लेइन मोड और कनेक्ट विए वार्लेस नेटवर्क में के कॉल मतलग यह फ्लाइट मोड के अंदर आपने शो कर रहा है सैंसंग के मोडल के अंदर यह अटो फ्लाइट मोड भी शो करता आपको और यहां देखेंगे जो रेडियो आफ के लिए चक करता हूं मैं बैक आ रहा हूं पर श्टारइश टारइश फॉर 636-8-4 फोन इनफर मिशन वे जाएंगे यह बाल रेडियो पवर आफ है तो इस रुच्छ जैसा मैं अर्दिया और जैसा बैक जाएंगे फिर चेक करेंगे एक अटो कट आफ हो जाता यान से आफ हो जाता कि इसकी जो इश्यू है इसके अंदर जो अलड़ी इसके अंदर रिपेर करें कुछ लोग और और यहां देखेंगे पहले यहां जो आरड़ी जो है डविटी आर जो इस्टी आर लगा हुआ इसमें फंफाइज जिरू इस सारा कुछ जो है अलड़ी निकाले हुआ है इसके अंदर पिछे के तरफ देखेंगे यहां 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 बीच में जो है चोटे-चोटे स्विच लगे हुआ है सारा चीज एंटीना स्विच जो लगा हुआ है और जो चेक करेंगे जब रेडियो आफ में रहता तो जो एसडी आर को मिलने वाले ओल्टे जैस सारे क्या होते बंद में रहते तो यहां चेक करेंगे किसीपो को बोड के अंदर में फिट कर लेता हूं उसके बाद बैटरी आउटसाइड से बैटरी निकाल लेता हूं और यह भी निकाल ले रहा हूं उसके बाद कोणाइबा हूं ुका आर व Stallुब सक खोगा जover झुक झाल जाओं करेंप एञा रेक्रषा में में गलाओज़ी कढ़कर को बात्सके भाले निकाल सबस्क्या अब बैटरी कनेक्टेड है और फोन को अन कर लेंगे पहले अब अब अपना फोन अनों गया कि जैसांआ फोन आणों गया तो यह चालिंगे जो है लगा वह कि तो ऐडियार के अगल बगल में सारा दाश करेंगे मिल रहे हैं या नहीं पास सेak twins है जो बड़े-बड़े का दिखार रहे हैं है ठीके दिखरा है अब ही? हिर सिंद कर दो एक दो खो रृट करना साया Stephen की एक वाउरी कि एक वाउरी का एक वाउरे का वाउर्टा में आप्रे एक प्रशड़ पर एक डिखराय कि वाउरी कि एक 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 शता है वर में रदोर में वी God क्या आप देख रहे हैं जो HDR के लिए जो वोल्टेज आते नर्मली जीरो पाइंट एट वन पाइंट टू और इसके अंदर आपको 0.80 यह सारा ओल्टेज मिलेंगे HDR के पास तो चेक करेंगे यह एजडियर पर कोई वोल्टेज मिल रहा है यह देखेंगे HDR पर आ रहा है अपने को 0.80 इदर मिल रहा है ठीक है और उसके बाद यहां देखेंगे अपन इसके उपर देखेंगे अग्यों कोई वोल्टेज नहीं है ठीक है यहां देखेंगे कोई वोल्टेस नहीं है अब यहां देखें गेशा के उपर 0.80rN यहां दեखें यह वाला क्याप के ऊपर यहां भी कोई voltage नहीं है और यह चोटे-चोटे बेस्टेंस जो लगा हुआ है इसके उपर अपने को यहां बनाना चाहिए यहां भी कोई type of voltage यहां भी नहीं है इस पे भी voltage आना चाहिए इस पे भी नहीं है तो इसके उपर सिर्फ 0.80 का एक ही ओल्टेज बन रहा है ठीक है तो यह वाला ओल्टेज एक ही ओल्टेज बन रहा है और बागी का कोई ओल्टेज नहीं बन रहा है तो यहां देखेंगे 4G PA लगा हुआ है 4G PA के पास चेक करेंगे यहां चार उल्ट का सप्ले एक मिल रहा है ठीक है और उसके बाद यहां देखेंगे इसके उपर कोई यहां देखेंगे 1.8 की वह वह ओ इन और इदर तो 4G PA जो मिलने वाला जो है यह वाला व्ल्टेज इसको आ रहा है और यहां 2G PA जो लगा हुआ है इसके पास चेक करेंगे यहां देखेंगे अपने को यहां इसके अगल वगल में देखेंगे यहां कोई ओल्टेज नहीं है ठ धिके और इसका यहां चेक करेंगे यहां कुछ 1.8 वियो का इन यहां भी आ रहा है इदर यहां देखेंगे 1.8 की वह सप्ले है और जैसरा एक कामनtu व्ल्टेज उता है अपने-चोर ओल्ट की चर्बलंट की सप्लेज भी चेक करेंगे यहां यह बी अविन रहा है अपने को तो जेश्ट अपने को इतने سारे वुल्टेजनanten जो बराना है जो पावर से आने वाला स्टेज आर को उसमें से जेश्ट अपने को 0.80 का एकी वुल्टेज मिल रहा है अपने को बाकी सारा वुल्टेज जो है कोई भी टैप अवुल्टेज डबूटी आर क्वें जो अपना HGR को एक्टिव को करने के लिए कुई value नहीं मिल नहीं हैं तो m श्री आ को मिलना है वाला बन क्वेंट्उ ओल्ट यां मिल पने वी saints और यहां भी ऐना प्ये-पाथ डी और यहां मिल गाया जो consort अब जो बेपी हेच लाइन आता उसका विपी एच्छलिए यहां मिल गया तो इतने सारे विटेज्टो मिल रहे अपने पो और सारा इसी जो एंड और जो एक काम कर आ हो क्षचित को पिल पिल्टिव कि Tech क्षच सबस्क्राइब आर्मन ट्राइब लेभी उम्पंब भीन्ट देखेंगे जो टुनछी तरफ भी देखेंगे एक बार करें तो इस एक भार तो यह देखेंगे हैपन यहां भी देखेंगे जो यहां भी अपने को एक 3.0 वोल्टेज बनना है यहां भी चक करेंगे एक वोल्टेज यहां भी कुछ वोल्टेज यहां भी नहीं है और उसके बाद यहां देखेंगे यहां भी एक 1.8 की वोल्टेज बननाएं अपने को यहां भी कोई बोल्टेज यहां पेकाइब नहीं है और इर्सेंस पर देखींगे यहां भी कोई ओल्टेज नहीं है और यहां देखीं ध्यल इप्धिय ऑ्थी जो होग फिप्र लगा हुआ है इसके ऊपर चेक लिए यहां मिल रहा है तो इसके अंदर जो और पुट्ट प और जो बिलना है या क्या क्या करें तो इसके अंदर selvah voltages अपन चेक कर लिए सभी पर कोई पर कोई भी type of voltages जो है नर्मली एक PA को आने वाला voltages मिल रहे है और VAO का voltage मिल रहा है और जो अपना नर्मली VPH मिल रहा है ओ चोड़के बागी का सारा voltages जो है कोई भी voltage नहीं बन रहा है और एक voltage बन रहा है अपने को 0.80 का EQ voltage SDR का voltage एकी सिंगल voltage बन रहा है तो इसको जरा मैं निकाल देता हूँ निकाल देके इसका cool testing कहा करना है क्या क्या करना है मैं testing बताता हूँ आपको इसको मैं remove कर दे रहा हूँ यहां जो मैं इसका सारा डाग्राम दाल चुका हूँ इसके अंदर जो है अपना यह जो हो गया अपना HDR 850 और इसके जो input lines हा रहे अपने को VRGL5 0.8 का और 0.87 का 1.8 का 1.7 का 1.2 का 0.80 का यह सारा voltage अपन चेक कर लिए थे इसके अंदर जो है अपने को 0.8 ओल्ट सिंगिल 887 वाला यह वाला L5 L5 का यह वाला voltage एक मिला था अपने को बाकी का कोई voltage तो नहीं मिला था और यहां जो है आपन एक्शोली चेक करने का line जो है यहां जो दिखा था अपने 4 ओल्ट का दिखा था वियेव 1.8 दिखा था टूजी पिए के पास 4 जी पिए के पास यहां भी आपने को 1.8 का एक VAGO मिला था और इसके उपर भी VPH की लाइन मिला था अपने को और इसके उपर जो है अपना यहां जो देखेंगे इसके अंदर जो है यह वाला जो एंटिना कनेक्शन से लेके यहां छोटे-छोटे स्विच दिया हुआ है इसके अंदर भी अपना यहां भी 2.7 का वो वोल्टेज आसा रहा है इसके लिए भी अपने को 1.8 का वोल्टेज यहां भी मिल रहा है इसके अंदर भी VAGO इन्पुट हो रहा है यह 1.8 का तो यह सारा वोल्टेज जो है अपने को सारा वोल्टेज कोई भी टाइप आप उल्टेज नहीं बन रहे सिर्फ सिंगिल वोल्ट ये वाला Alpha ये वाला एकी वोल्चेज बना रहा है और बागी का जो है जो यह d यह वाला Multigy बना रहे तो इसके अदर हम चेक करएंगे इसका जो Clock data का Line जो है इसके अंदर उसके अपने को इसके अंदर जो आ रहा है इसका जो आइटो-सी का Clock श्राक और डाटा नेमड्र का जो है यह वाला पिम्स को आपन चेक कर लेंगे जो फोर जी पी और यूज नेमबर और पांच नेमबर पे तो एक बार मैं इसका जो ऐसी अनेमबर कर देता हूँ आइसी को लिफ्ट कर लिए जिसाइसी को लिफ्ट हो गया उसके बाद जो है अपना आइसी का जो है एक निमबर यहां से शुरू हुआ आइसी को यह वारा पाइंट के अंदर जो है अपने को यहां से लेकर अपने को जो पिन नेमबर वन स्टाट हुआ अपने को तो वन पिन नेमर वन से लेके यहां से ऐसी का डॉट है तो वार्ण टू त्री फॉर फाइट सिक्स पांच और छे निमबर पर चेक करेंगे यहां जो जितना रीडिंग आ रहा है अपने को कुल टेक्स के अंदर ताकि HDR का जो क्लाग डाटा मिल रहा है या नहीं मिल रहा है आपने यहां समझ में आ जा था तो यहां निकाल दिया मैं इसी को उटस के लिए यहां प्राफर लिल रहा है मतलब अपना HDR से जो लाए यह वाला भी अपने को करने के लिए कोई कॉंपोनेंट नहीं है इसलिए आइसी लिफ्ट करके जग करना पड़ता तो यहां भी देखें इसको पीए को पहले जैसा यह वैसा फिक्स कर लेंगे ताकि कि यह वाला लाइन भी अपना कनेक्टेड है तुप अभी देख रहा है कि यहां से यह वाला जगए लेक्टेड़गी साव अब्सक्राइब पहँ सावगे का यहां झाला तुप लागे कि अजतरस घर अज़ज़गी लिवलेशब लिए रहां कि अज़ग अकोपनेशे लिए खके रहां करीकी कि वालागे कि देखे यहां लिएगगी बड़़गी यह तो ऐसी तो अपना करेक्टेड हो गया और जो इसके अंदर जो है इसका अपने को सारा चीज के अंदर यह वाला लाइन चेक कर लिए अपन यह वाला लाइन चेक कर लिए इसके अंदर अपना पांच और छे निमबर पर अपने को रीडिंग ओके आ रहा था इदर जो HDR का clock data अपने को मिल रहा था और next मिलता अपना अभी ये वाला देखेंगे जो अपना IC को जो IC को अपना CPU से मिल रहा है जो इसके अंदर out वाला line तो connected है इसका मगर इसका इनकी line के अंदर चेक करेंगे और ये वाला अपना चोटे चोटे फिल्टर के अंदर जो भी यहां भी जा रहा है अपने को इसके अंदर चोटा एंटिना स्विचे के अंदर भी यहां भी जा रहा है अपने को इसके अंदर भी गया इसके अंदर भी गया तो ये सब चीज चेक करेंगे इसके अंदर जो है बीच में सिर्फ और सिर्फ दो इरिश्टर यहां connected दिख रहा है अपन जो cpu से आने वाला i2c जो है इसका तो यहां देखींगे अपन सीधा इसके पात जो है यह वाले switches जो है यह वाले switches जो है यह वाले scientists जो है antenna की line के अंदर यहां से लेके connected है यहां भी एक दिख रहा है यहां भी अपने के एक 2.7 का voltage मिलता यहां भी अपने के 2.7 का voltage दिख रहा है ना तो यहां भी अपने के 2.7 का voltage मिलता और यहां भी अपने को जो है 1.8 का voltage मिलता यह वाला इसके अंदर उपर वाला उआ यह भी अपना शभी यह वाला। खलाको डटा मैंई ही कि अन्दर है इसके इनका एक रिचरस इंज जो है अपना मिंसिंग हो गैं यहां दिखराऊएं है तुम्हारें के इफ रिच्टेसञ जुह है इधर फिर योफि छृूच्ट है इसके अग। तो मैं इसको क्लीन कर देता हूँ ठीक है तो यहां देखेंगे यह वाला स्विच जो है अपना यहां लगा हुआ है यहां भी अपने को एक 2.8 की सप्ले यहां भी मिलता यहां वनोल्ट मिलता यह चोटे-चोटे स्विचेस के अंदर लेके जो सीप्यू से लाइन आ रहा है य यह वाला सीप्यू से लाइन आ रहा है यह वाला लाइन जो है यहां से अपने को इसके अंदर भी जो क्लाक और डाटा इन वह रहा है इसके अंदर तो यहां जो है उपर यहां देख सकते आप इसके अंदर जो है एक क्लाक डाटा के अंदर का एक रेश्टर जो है यहां तो अपना R0110 है यह वाला रेश्टर तो यह वाला रेश्टर जो HDR को मिलने खा जो input line के अंदर जो है इसका जो line open हो गया इदर इसलिए जो अपना जो section पूरा off के अंदर पड़ा हुए और अपने को जो radio off करके अपने को शो कर रहा है और call भी कुछ भी call कोई भी call करेंट नहीं हो रहा है इसके अंदर तो यह वाला जो चीज है इसको अपने चोटा सा इदर जमपर करेंगे यह नर्मली एक 0 ohms के restaurant से यह तो इसको आप short भी कर सकते हैं यहाँ देखीगे इसके अंदर यह वाला जो रीडिंग आ रहा है अपने को IC के तरफ से आ रहा है जो यह वाला रीडिंग जो अपने को CPU के तरफ से आ रहा है यहां देखिए रीडिंग कितना है 466 यहां देखिए अपने को 466 सेम रीडिंग मिल रहा है मगर यह वाला लाइन जो अपना open है इसलिए जो है अपने को मगर यह IC से यह वाला लाइन connected है इसलिए सम जी आर 470 का जो जी आर है इधर शो कर रहा है अपने को और यहां जो है आपना 849 का जी आर शो कर रहा है इसको जिरो हम का रेश्टर रहता है इसको short कर सकते हैं तो नार्मल इसको एक छोटा सा जंपर कर लेंगे याँ कि अब कि अब कासा इसको मैं short कर लिया तो इसकर लेकर नार्मल इक श्वारट अवगे को तो यहां चक करेंगे इसके अंदर यहां जुदिंग चक कर लिया भी 474 का रेडिग यह बी को टि biology बेंटेंग उन्हों यहां भी एपना 450 सिकर रेडिंग जो सेम बीय चाए अंदर आ गया या नहीं बन रहा है क्जस्साइल कि अभी अपना फोन अनों गया अब चिक करेंगे यहां इस डियार के अंदर जो ओल्टेजस मिलना है यह सारा वोल्टेजस जो है यहां एक ही पॉइंट पर अपने को वोल्टेज मिल रहा था अभी यह चिक करेंगे इसके अंदर यहां कितना वोल्टेज मिल रहा है यह एक बार यहां चिक करेंगे 0.87 यहां मिल रहा है अभी यहां देखेंगे इसके अंदर 0.70 तक का वोल्टेज यहां मिल रहा है तो 1.8 का वोल्टेज यहां भी आ गया अपना और यहां चिक करेंगे यहां भी अपना 1.9 का गया और यहां भी देखेंगे तो यहां भी अपना 0.80 का voltage यहां भी अपने होलटेज बन रहा है light fluctuation के अंदर है थाकि on bunlar ज tes so तो यहां देखेंगे अपना यहां भी अपने इसके अंतर भी lg सेम लाइने यह एकी ही लैन है तो यहां भी Ol oppose R लॉए शारा जो-भी कि शारा लैन पे जिتने भी जो गोडे जैंसा इक्टीन हो गया भी सारे पर अपने को हूटे तो बीगल मेर इदर सप्पले जैस अपने हो मिल रहा है प्राव ओल्टेज है सबने को यहां सभी के उपर अपने को ओल्टेज सब चीज मिल गया और यहां देखेंगे अपना बैक सेट इसको टर्न करके देखेंगे इसके अंदर अपना फॉल के अंदर पावर कीष्स था इधर से कर दता हूं तो यहां देखेंगे अपना कि तो यहां पर देखेंगे हैं अपना मेटवर्क जो से हिर्न का सही अवा में एक पइंट आया वो देख रहा है बन पाइंट डिक LA सिंगल फाइंट रहा है ताकि जोढ़ा एसका एंटिना कनेक्टेड नहीं एक बार म Wynn इसका एंटिनदा को भी इसका एंटिना को भी यहां से करट cách लेहां सुर्व कि इसका एंटिना को भी है आप मैं इंटिना फोट रिया तो यह अपन-पजैर अपनफ जो है अपना आप पहुज आता इसका तो एक बार मैं तो यहां कर देता हूं कर दो एक को वंडॉइंट्ट तो दीख रहा है इसको क्या करेंगे ? इसको उपन करके फिर से फीट करेंगे चेक करेंगे इसको निकाल दे रहा हूं सारा निकाल देखे सारा चीज बोल को फिक्स कर देंगे पहले इसके अंदर जोए कि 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 करेंगे इसको अन कर लेंगे और अन करके चेक करेंगे के वापर मिट्वर्ट आता है कि लिए आता है जिसके फ्रेंट्स आपने देखा इसमें आई टूसी लाइन का इस्यू था इसी करण इसमें रेडियो आउफ का प्रॉब्लम आ रहा था जिसमें जो एंटिना स्विचेस होते हैं उसके उपर छोटे से आईसी ओं को यूश किया जा रहा है अभी जिसमें आई टूसी की सप्लाई आती है और वह एंटिना के पैट्स के साथ कनेक्ट होते हैं तो उसमें एक लॉक का सप्लाई मिस्व ने करण सारा आई टूसी लाइन बंद हो चुका था जिसके करण वोल्टेजिस पॉल्ट पूट नहीं बन रहे थे तो यहां पर फिंट्स आप देख सकते हैं फोन पूरी तरा से अन हो चुका है एक बर हम कॉल कर लेंगे यहां मेरे पास एक और फोन है उस पर मैं कॉल करके आपको बताना चाहूंगा कि कॉल लग रहा है कि नहीं लग रहा है तो यहां पे इस कॉल कर लेते हैं एक बार ये सकते हैं क्योंके फेंड्स अभी हम लोग उपर देख सकते हैं नेटवर्क आच्छुके हैं ये और एक वाग काल कर लेते हैं विजु अच्छा लगा जरूर लाइक करें अपना प्यारा सा कमेंट जरूर दें और ये जो हैंटसर डेफेंट स्टुडेंट का ही है और लाइव क्लास में हमने इसको बनाया है स्टुडेंट के सामने सारे रॉंग नमबर हमने मिला दिया है तो कॉल नहीं लगेगा एक बर कट करके नमबर को वापस से चेंज करते हैं ये नमबर रॉंग हमने कॉल कर दिया थोड़ा सा कट करते हैं और दूसर नमबर मिलाते हैं तो फ्रेंट्स यह जो हैंसेट है इस्टुडेंट साथ में लेकिया एक लास के अंद तो लाइव हमने बना के बताया है उनको जैसे कि आप देख सकते हैं और इनका रिव्यू पर देखेंगे आप विडियो के शिरुवात में या इंड में आपने देखाऊगा इस फ्रेंट्स सारे हैं जो अभी रिव्यू दे रहे हैं हलो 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 तो जैसे के फ्रेंट्स आप देख सकते हैं यहां पर हमारा कॉल लग रहा है और हमारा जो प्रॉब्लम था वो शॉल्व हो चुका है वीडियो अच्छा लगा जरू लाइक करें शेर करें थैंक्यू वेरी मच्छ फ्रेंट्स सारा समझ गया आप अभी कुछ सेट्स पहले हम लोग ने ट्रेस किया फिर जाके क्या क्या काम कर दिया थे पहले वो बताओ पहले इसका 2GPA चेंज किया था और 4GPA और बाद में डीडिये यह डेविली यार चेंज किया एपीटी पावर एपीटी पावर इंता सब चेंज करने पर लिए इसमें तो HDR 8150 लगके है व 120 कुछ आ रहा था और एक में क्या है 2400 तक एपीटी पावर रिवाल्ड किये तो जब जाकर बैलेंस हो फिर लाइव क्लास में सर आपको रिपर करें क्या प्रोब्लम निकला लास्ट में इसमें लास्ट में एक रेजिस्टर था जोगी जीरो उम्स का था तोड़ा इधर भी गुमाओ भाई थे को लाइव बनाए कि नहीं बने सेट लाइव बनाए ना ये एक रेजिस्टर की वज़े से फोन क्या हो गया था हमारा नेटवर्क इस्यू आ गया था बहुत बहुत है फिर एक शोटा रेजिस्टर भी बहुत इंपोर्टेंट है जब पर मारगे देखते पर बनागे अपन सीखे तो कोई आना चाहे आपके सिटी से क्या बलना चाहेंगे आ सकते है सर बहुत अच्छी इंस्टिटीट है और बहुत कुछ सिखने को मिलेगा इतना एक्सपिरेंस आगे बहुत टेम लगता है उतना के कम टाइम में आपे वह जो ट्रीक है से बहुत स में अपन सीझ भी आप के समा बलना चाहेंगे आ है सिर आपके सिरे बहुत भी आपे दो कर लो एकन गापके से बहुत से लिएक शोसे खास।।